अलो गाज, असलाम उलेकूम अदाब जैसा कि आप देख रहें वीडियो में कि ये है कतर, Middle East का एक कंट्री है कतर मैंने इस से पहले जितने भी वीडियो बनाये थे कि आप Middle East में किस तरीके से जॉब पा सकते हैं जिसमें मैंने Civil Engineers के लिए कुछ options दिये थे और उनके बारे में बताया था कि कैसे वो जॉब पा सकते हैं यहाँ पर सबसे पहली बात यह है कि आप Middle East में सबसे important चीज़ देखिए कि यहाँ पर trend किस चीज़ का है, सबसे ज़्यादा construction का काम चल रहा है यहाँ पर चारों तरफ आप देख लिजे, एक से एक बिल्डिंग्स आपको देखेंगे तो अभी की date में क्या है कि कतर में 2022 में होने वाला है FIFA World Cup जिसमें construction का काम काफी जोर सोर से चल रहा है और road construction का भी काम काफी जोर सोर से चल रहा है जिसमें मैंने बताया कि CV कैसे बनाते हैं और CV किस तरीके से target करके companies में submit करना है यहाँ पर आप देखें जिस तरीके से यह country डेवलप कर रहा है यहाँ पर इस तरीके job हमेशा रहेंगे और मिलते रहेंगे तो आप लोगों को करना यह है कि अगर इस country में job पाना है तो आप बहुत सारे websites आप देखिएगा गुगल पर मिल जाएगा असानी से वहाँ पर आप सर्च कीजिए companies के names जो भी हैं और constructions related काम करने वाले जो companies हैं उनको short list कीजिए देखिए उनके काम को उनके scope of works को देखिए और उनके जतने भी previous projects उनको आप देखिए इससे आपको idea मिल जाएगा कि किस तरीके का काम आप करते हैं और किस तरीके के company में जाना चाहते हैं उसके बाद simply आप उसमें अपने CV को submit कीजिए जैसा कि मैंने बताया था कि मैं बहुत सारे companies के list को मैं share करूँगा मेरे अगले वीडियो में वो share होगा तब तक आप जो भी भाई अगर इस वीडियो को देख रहे हैं अगर वो नहीं बनाया CV अपना तो CV बनाया के तयार कर लीजे और जिदना भी जल्दी हो सके आप submit करना शुरू कीजिए क्योंकि इस country में अगले आने वाले 5 सालों तक jobs होंगे अभी कुछ jobs कम हैं लेकिन अगले 4 से 5 सालों में वहां jobs की कमी नहीं होंगी especially construction से related and infrastructure structures से related Thank you very much guys This is Rafiq Ahmed and I will definitely help you out how to get jobs in Middle East in Gulf countries